हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel knitting lesson. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप Gents/Ladies और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको तेरह के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तेरह के मल्टीपल देखिए, तेरह फंदे गिन लीजिए, फिर से तेरह, फिर से तेरह, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं तीस फंदे, तेरह दूनी छब्बीस और चार फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई हुई है। कार्डिगन और हाफ जैकेट के लिए आप इस तरह से इसमें दो सिलाई बना लीजिए। जेंट्स sweater में आप कोई भी बॉर्डर बनाकर उल्टी साइड से उसमें फंदे बढ़ा लीजिए। डिज़ाइन की ये पहली सिलाई है, तो ध्यान दीजिएगा कि कैसे बनेगी। पहला फंदा इसका उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। मैं हमेशा ही बना कर लेती हूँ। तो देखिए, पहला फंदा उल्टा, धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ कर लीजिए और इस फंदे को पलट के सीधा कर दीजिए। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए। तो ये देखिए, जो फंदा हमने यहाँ पर घटाया वो जाली से बढ़ गया। धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे कीजिए और एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे, एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए। अब ये देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो हमने डिजाइन बनाया है, धागा अपनी तरफ करके हम इसी को रिपीट करेंगे। तो देखिए, धागा अपनी तरफ है, एक और ये दो। अब ये देखिए, यहाँ पर हमने जो दो का एक किया है वो जाली से यहाँ बढ़ गया है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और जैसे यहाँ पर डिजाइन बनाया ऐसे ही हम यहाँ पर बनाएंगे। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब जो फंदा यहाँ पर घटाया वो जाली से बढ़ा दिया, धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब धागा पीछे और एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे, एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक कर देंगे। अब यहाँ पर जो फंदा घटाया, धागा अपनी तरफ करके दो फंदे ये सीधे बनाएंगे।
तो देखिए यहाँ पर फंदा बढ़ गया। आपके जितने भी फंदे हों इसी डिजाइन को आपको रिपीट करते जाना है। और लास्ट में देखिए ये दो सीधे बनाने के बाद एक फंदा ये उल्टा। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सिलाइयाँ इस डिजाइन में सारी उल्टी ही बनेंगी, तो धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टी साइड की दूसरी सिलाई को उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई पर देखिए पहला फंदा इसका उल्टा, फिर धागा पीछे कीजिए और यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू होता है। तो दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ कीजिए और ये जो जाली से फंदा बनाया था इसको सीधा बना देंगे। तो यहाँ पर हमारा एक फंदा बढ़ गया। अब इस फंदे को लेंगे और पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक, धागा अपनी तरफ और दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो, क्योंकि यहाँ से फंदा हम कम कर रहे हैं तो जाली से यहाँ पर बढ़ा रहे हैं। धागा पीछे और एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक कर देंगे। ये जो जाली से बनाया गया फंदा है इसे सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। ये जो दो फंदे हैं इसके इधर भी जाली आएगी और इधर भी जाली आएगी। तो धागा अपनी तरफ और जाली से बनाए हुए फंदे को सीधा बनाएंगे। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, ये सीधा और ये उल्टा। पीछे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और दो उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे, ये उल्टा और ये सीधा। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। ये जो जाली का बनाया हुआ फंदा है इसे सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करके ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो, लास्ट का फंदा उल्टा। तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को देखिए, पहला फंदा उल्टा, अब धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। यहाँ से ये डिजाइन शुरू होता है। तो देखिए दो सीधे, धागा अपनी तरफ और ये जो जाली से हमारे दो फंदे बने हैं इनको सीधा बनाएंगे। देखिए एक और ये दो। ये वाला जो फंदा है इससे पलट के सीधा कर देंगे, ये सीधा और ये उल्टा। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ और एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और एक फंदा ये उल्टा, धागा पीछे करेंगे, ये सीधा ये उल्टा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे। अब ये जो जाली से बने हुए दो फंदे हैं, देखिए एक और ये दो हमने सीधे बनाए। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया है, धागा अपनी तरफ करके इसी को हम रिपीट करेंगे। तो ये देखिए दो फंदे सीधे, जो फंदा यहाँ पर घटाया था वो यहाँ बढ़ चुका है। धागा अपनी तरफ और दो सीधे, एक और ये दो। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ और एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ और एक उल्टा, धागे को पीछे करेंगे, ये सीधा ये उल्टा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब देखिए एक और ये दो, जो जाली से फंदे बढ़ गए इनको सीधा बना देंगे, धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे। तो यहाँ पर फंदा बढ़ गया है जो कि हमने यहाँ घटाया था, और लास्ट का फंदा इसका उल्टा। पांच सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। छठी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को कंप्लीट कीजिए। छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। सातवीं सिलाई है और सीधी साइड। सातवीं सिलाई को देखिए, पहला फंदा उल्टा, धागा पीछे और यहाँ से ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो देखिए एक और ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और तीन फंदे सीधे बनाइए जो जाली से बनते जा रहे हैं, एक दो और ये तीन। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे और ये सीधा और ये उल्टा, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, बीच वाला फंदा ये सीधा, अब ये उल्टा और ये सीधा, आगे से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक कर देंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन, धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब जो फंदा यहाँ पर घटाया वो यहाँ बढ़ा दिया, धागा अपनी तरफ और तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन। इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, ये और ये, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक, बीच वाला फंदा सीधा, ये उल्टा और ये सीधा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ और दो फंदे सीधे और लास्ट का एक फंदा उल्टा। सात सिलाइयाँ इसकी कंप्लीट हो चुकी हैं। अगर फ्रेंड्स आप इसे एक कलर में बनाना चाहती हैं तो इसी कलर के धागे से आठवीं सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी बना दीजिए। लेकिन अगर आप इस तरह से डबल कलर में बनाना चाहती हैं तो ये जो इसकी आठवीं सिलाई उल्टी साइड पर आई है तो यहाँ पर अब हम इसमें सेकंड कलर जॉइंट करेंगे। ये देखिए, यहाँ से मैंने ये सेकंड कलर जॉइंट कर लिया है। अब ये जो आठवीं सिलाई है, इस सेकंड कलर से हम पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये जो आठवीं सिलाई है, इस पर हमने अपना सेकंड कलर लगाकर इस पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बना लिया है। अब जो डिज़ाइन की पहली सिलाई हमने यहाँ से स्टार्ट की थी, वही हमारी यहाँ से हो जाएगी सेकंड कलर लगाने के बाद। तो इस सिलाई को ध्यान से देखिएगा, ये इसकी सेकंड बार की स्टार्टिंग है। पहला फंदा उल्टा, धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़ इस फंदे को लेंगे और पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ है और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे और ये देखिए इस एक फंदे को सीधा बना देंगे। धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे और तीन फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। तो आप देख लीजिए जैसे हमने यहाँ से स्टार्टिंग की थी ठीक वैसे ही यहाँ तक हो रही है। सिर्फ इसमें डिफरेंट इतना आएगा, आप इसे डबल कलर या मल्टी कलर में बना रही हैं। जब आपको कलर चेंज करना होगा तो ये डिजाइन जो हमारा आठ सिलाइयों का है, सात सिलाई बनने के बाद आठवीं सिलाई जो इसकी उल्टी साइड पर होती है वहाँ पर आपने इसमें सेकंड कलर ज्वाइंट करना है, बाकी ये डिजाइन सेम ही बनता जाएगा। तो ये देखिए तीन उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे कीजिए, एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक कीजिए, धागा अपनी तरफ और देखिएगा यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया है इसे ही हम रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे, ये देखिए ये जो बीच वाला फंदा है ये सीधा बनेगा, फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे, देखिए ये और ये, आप इन्हें ऐसे लूज कर सकती हैं अगर टाइट लगे तो। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक, धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे और लास्ट का फंदा इसका उल्टा। जब लास्ट के फंदे को और इस फर्स्ट वाले को हम दोनों साइड से उल्टा बुनते हैं तो ये किनारी इसकी मुड़ती नहीं है।
तो फ्रेंड्स, सेकंड कलर लगाने के बाद ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। जैसे हमने यहाँ से यहाँ तक इस डिज़ाइन को बनाया, इसे ही आगे रिपीट करते जाइए। आप इसमें चाहे जितना मर्जी आए कलर लगा सकती हैं। जब आप इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए आपका इस तरह से ये सुंदर सा डिज़ाइन बनता चला जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में से शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.